तो फाइनली SBI के जो अकाउंट होल्डर हैं उनको बर्बाद करने का एक नया तरीका निकाल लिया है उन्होंने, जिनको आप चोर डकैत जो भी बोल सकते हैं, मतलब आपके इन्फॉर्मेशन को स्टील करने का एक नया तरीका। देखिए मैं बताता हूँ, अभी मुझे ये मैसेज आया कुछ देर पहले। अब ये मैसेज में बता रहा है कि आपका अकाउंट ब्लॉक हो चुका है, जिसमें आपको पैन कार्ड अपडेट करना है। ये जो लिंक दिया है ये रियल लिंक नहीं है, ये शॉर्टकट लिंक है। इसके बाद आपको कहीं भेज दिया जाता है। चलिए मैं दिखाता हूँ कहाँ भेज दिया जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं, enter your internet banking user name and password और टेम्पररी यूज़र नेम और पासवर्ड टू प्रोसीड। अभी रियल में आप देखिए तो कभी भी अगर इस तरह का इंटरफेस आपको दिखता है तो आप कभी भी लॉगिन नहीं करना आपको। क्यों नहीं लॉगिन करना मैं बताता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो यूआरएल है ये SBI का नहीं है। आप इसको एडिट कीजिए तो ये देख सकते हैं कोई और ही वेबसाइट है। मतलब ये बस आपको उलझाने के लिए, आपका डिटेल चुराने के लिए ये तरीका किया गया है। जैसे आप यहाँ पे यूज़र नेम और पासवर्ड डालिएगा और मोबाइल नंबर डालिएगा तो ये सारा डिटेल उनके पास चला जाएगा। जैसे गूगल फॉर्म होता है ना, ये उसी तरह का एक फॉर्म ही मान लीजिए, जिसमें आपके चीज़ों को लेने के लिए। अभी देखिए क्या होता है, हम चेक करते तो मैं अपना सारा डिटेल इसमें गलत डालता हूँ। तो मैंने फाइनली सारा डिटेल को गलत फिल कर लिया है और यहाँ पे जो आ, सारा चीज़ है मैंने फिल कर दिया यहाँ पे। आप सिंपली यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करते हैं। देख सकते हैं मैंने सारा डिटेल को गलत फिल किया है और ये आगे बढ़ा दिया है। लिख रहा है thank you for validation your account information, please wait, we are verifying your login detail, do not press any key. तो अब मैं यहाँ पे सिंपली कोई भी ओटीपी डाल के सबमिट कर लेता हूँ, कोई भी रेंडमली, और यहाँ पे सबमिट पे क्लिक कर देता हूँ। देखिए यहाँ पे एट डिजिट का है, तो मैंने ये रॉन्ग ओटीपी डाल दिया क्योंकि अभी मैंने अपना नंबर डाला ही नहीं, तो ओटीपी मेरे वाला में तो आएगा नहीं। और सबमिट पे क्लिक करते हैं, देख सकते हैं <laughs> मैंने सबमिट किया, आगे बढ़ गया। मतलब गलत गलत डिटेल डाल रहा हूँ फिर भी आगे बढ़ रहा है। तो समझ सकते हैं ये पूरा आपका इन्फॉर्मेशन चुराने का एक जरिया है। तो मैंने फाइनली सारा डिटेल गलत डाल लिया। अब यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करता हूँ, फिर से मैं ओटीपी अपने मन से डाल लेता हूँ आठ डिजिट का। देखिए फिर से ये नेक्स्ट हो गया, गलत ओटीपी डाल के मैंने सबमिट किया फिर भी। अब देखते हैं क्या होता है। देखिए किस तरीक़ा से आपका इन्फॉर्मेशन को चुराया जा रहा है और आपको पता भी नहीं चलेगा। तो इस सब के जहाँ से मैं आपको नहीं आना है। तो चलिए मैं फिर से गलत ओटीपी डाल देता हूँ। सारा ओटीपी मैं अपने मन से ही डाल रहा हूँ, ये किसी तरह का ओटीपी मुझे आया नहीं हुआ। कन्फर्म कन्फर्म पे क्लिक करता फिर भी आगे बढ़ते जा रहा है। देख सकते हैं अब यहाँ पे आपको पैन कार्ड मांगा जा रहा है और आपका अकाउंट का लास्ट चार डिजिट। चलिए मैं ये भी गलत डाल लेता हूँ। अब नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं, देख सकते हैं ये गलत पैन कार्ड भी ले लिया। फिर से ओटीपी, फिर से ओटीपी अपना मन से यहाँ पे डालते हैं।
देख सकते हैं मैंने सारा चीज़ गलत डाल रहा हूँ, फिर भी ये सारा चीज़ आगे बढ़ाते जा रहा है। तो आप समझ सकते हैं कि ये आपके साथ हो क्या रहा है। मतलब बेसिकली ये समझिए कि एक प्रकार का गूगल फॉर्म है, उसमें आपका डिटेल को लिया जा रहा है और आपको ये एनिमेशन दिखा के बुड़बक बनाया जा रहा है। और आपको लग रहा होगा कि मैं अपना अकाउंट ये कर रहा हूँ, फिर से मैं यहाँ पे गलत ओटीपी डाल रहा हूँ और कंफर्म पे मैंने क्लिक कर दिया है। तो देख सकते हैं फिर से अकाउंट का आधार चार डिजिट और फादर नेम मांग रहा है। तो चलिए मैं फिर से सारा डिटेल को गलत डालता हूँ, फिर से सबमिट करते हैं, देखते हैं क्या होता है। तो देख सकते हैं ये फिर से आगे बढ़ गया।
तो आपको लग रहा होगा कि जो भी हो रहा है इससे जो मतलब ये साइट को बनाया उसको क्या फ़ायदा है। तो चलिए मैं उनके मंसूबे को बताता हूँ। पहला तो ये आपका इन्फॉर्मेशन को चोरी करेंगे, और दूसरा बात, जब आप फर्स्ट टाइम इंटरनेट बैंकिंग का पासवर्ड डाले उसी टाइम कोई एक यूज़र एक्टिव होगा जो उस यूज़र आईडी और पासवर्ड को डालेगा, और जितना बार आपको ओटीपी आया वो ओटीपी भेजेगा, ओरिजिनल ओटीपी, जो ओटीपी आप यहाँ डालिएगा फिर वही ओटीपी वो अपने साइट में डालेगा और अपना काम को करेगा। मान के चलिए यहाँ पे अपने यूजर आईडी पासवर्ड डाला, वो आईडी पासवर्ड वो वहाँ पर भी डालेगा और उसको ओटीपी आएगा तो वही ओटीपी आपको यहाँ आएगा, लेकिन आपको लगेगा कि आपने यहाँ किया इसलिए आपको ओटीपी आया, फिर वो ओटीपी आप यहाँ डालिएगा तो ओटीपी उसके पास चल जाएगा, और जैसे ही ओटीपी उसके पास चलेगा वो लॉगिन हो जाएगा, फिर वो कोई ट्रांजेक्शन इनिशिएट करेगा। क्योंकि आपको यहाँ पे देखिए मैक्सिमम टाइम पर आपको यहाँ पे अभी ओटीपी ही डालना है। आप देख रहे हैं जितना भी चल रहा है, मैं जो भी कर रहा हूँ, अभी मैंने ये आवाज़ फिर से डफ किया इसमें, तो इसमें आपको सिर्फ ओटीपी हर बार मांगा जा रहा है, मैक्सिमम टाइम आपको ओटीपी मांग रहा है। तो इसका मतलब क्या हो सकता है? इसका सिंपल मतलब है कि कोई यूजर उधर साइड से जब आप इंटरनेट पासवर्ड डाले तो वो उसमें लॉगिन कर लिया, क्योंकि हर चीज़ में आपको ओटीपी का जरूरी पड़ेगा पैसा कटाने में, लॉगिन करने में, तो वो हर बार ओटीपी इनिशिएट करेगा, क्योंकि आपका माइंड तो यहाँ पे डाइवर्ट है कि आप नेक्स्ट कर रहे हैं, आपको ओटीपी आ रहा है, वही ओटीपी आप यहाँ डाल रहे हैं। लेकिन होगा क्या, रियल में वो यूजर वहाँ पे ओटीपी डालेगा और वो ओटीपी यहाँ पे आएगा और वो ओटीपी को आप यहाँ डाल के फिर उसके पास भेज दीजिएगा। मतलब ये समझिए कि एक सर्किल बन गया जिसमें वो कोई ट्रांजेक्शन इनिशिएट करेगा, उसका जो ओटीपी आएगा आपको यहाँ दिखा के, क्योंकि हर बार आप पेज में देख सकते हैं सिर्फ और सिर्फ ओटीपी ही डालने बोल रहा है। अब जो ओटीपी डालने बोल रहा है तो आप वेट कीजिएगा ओटीपी आएगा, और जैसे वो ट्रांजेक्शन इनिशिएट करेगा आपको ओटीपी आएगा, आप ओटीपी यहाँ डालिएगा, आपको पता ही नहीं चलेगा कि क्या हो रहा है। वो तो ट्रांजेक्शन करेगा ना, आपको लगेगा कि मैंने जो यहाँ ओटीपी रिक्वेस्ट किया इसका ओटीपी आप यहाँ डाल के सबमिट कीजिएगा, ये ओटीपी उसके पास जाएगा और वो वहाँ डाल के इनिशिएट करेगा और आपका पैसा स्वाहा। तो आपको इन कुछ आपको इन चीज़ों से बचना है, आपका ओटीपी कहीं भी नहीं डालना है। ये जो भी दिखा रहा हूँ मैं, इसका दो मतलब है, या तो आपका पहला तो आपका इन्फॉर्मेशन चोरी करना, और जैसे वो आपका इन्फॉर्मेशन चोरी करेंगे तो ये जो बार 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 ओटीपी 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 मांग रहा है, तो इसका सिंपल सिंपल एक मतलब है कि वहाँ से अगला आदमी आपका सारा डिटेल को एक्सेस करेगा, वहाँ से ओटीपी भेजेगा किसी भी ट्रांजैक्शन के लिए या पैसे ट्रांसफ़र के लिए, और आप यहाँ पे ओटीपी डाल के अपना ओटीपी उसके साथ शेयर कीजिएगा। आप देख सकते हैं स्क्रीन में मैक्सिमम टाइम इसमें सिर्फ ओटीपी मांग रहा है, मैं गलत ओटीपी डाल के कंफर्म प्रेस कर रहा हूँ, नेक्स्ट प्रेस कर रहा हूँ, ये आगे बढ़ते जा रहा है। इसका सिंपल मतलब है ये आपके ओटीपी को चुराने का एक बेहतरीन तरीका है। मतलब आप यहाँ डाल के ओटीपी डाल रहे हैं और ये ओटीपी अगले यूजर को वहाँ मिल रहा है और उसी ओटीपी को वो एक्सेस करके फिर आपका पैसा कटाएगा, आपके अकाउंट से पैसे ट्रांसफर कर लेगा और आपका अकाउंट को जीरो कर सकता है। तो आपको इनको, आपको ये सारे चीज़ों से बचना है। किसी तरह का आपके मोबाइल में अगर ओटीपी या किसी तरह का आपको लिंक आए तो उस पर क्लिक करके अपना जो कॉन्फिडेंशियल इन्फॉर्मेशन रहता है उसको नहीं सबमिट करना है, क्योंकि आपके इन्फॉर्मेशन को चोरी करके फिर देखिए आप देख सकते हैं ना स्क्रीन में सिर्फ ओटीपी मांग रहा है। ओटीपी मांगने का यही जरिया, यहाँ पे आपका माइंड को डाइवर्ट किया जाएगा कि आपको ओटीपी लगेगा, लेकिन रियल में ओटीपी की ज़रूरत उसको है और वो ओटीपी आप यहाँ से उसको शेयर कर रहे हैं। तो ये आप लिंक देख सकते हैं, लिंक ओरिजिनल SBI का नहीं है। अब चलिए मैं आपको आ, बता रहा हूँ कि इसमें कभी भी आपको अपना पर्सनल इन्फॉर्मेशन नहीं शेयर करता। और ये है वो नंबर जिससे मेरे को मैसेज आया, तो इस नंबर को आप ध्यान से देख ले। अगर आपको भी इससे मैसेज आए तो इससे दूर रहें, इसमें अपना डिटेल को शेयर ना करें। और चैनल में नए हैं तो चैनल को Subscribe कर ले और इस वीडियो को जितना भी हो सके अपने फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर करें, ताकि वो इन चीज़ों का मतलब यूज ना करे और अपने जो पैसे होते हैं उसका नुकसान ना कराए। तो जितने भी SBI यूजर है उनसे मेरा रिक्वेस्ट है कि इस तरह के किसी भी चीज़ या लिंक में अपना डिटेल को शेयर ना करें और ओटीपी तो बिल्कुल ना डालें, क्योंकि ओटीपी अगला के पास जा रहा है और उसी ओटीपी से आपके अकाउंट में हानि होगा। तो चलिए वीडियो में आप नए हैं तो चैनल को Subscribe कर ले, हमारे चैनल के ग्रोथ में हमारा मदद करें। चलिए अब आप मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।